जनदर्सन कैरिकर्यम के तहत मधवनी लोक सभा के भाजपा शांसर डॉक्टर असोक यादव शनिवार को बेनी पटी प्रखंड के अरेर गाउं में पहुंचे जहां मौझूद लोगों ने उनका भव बेश्वागत किया इस दोरान उन्होंने प्रेस वारता करते हुए कहा कि भाजपा रो अन्य राजनितिक दलों में काफी अंतर है भाजपा का एक एक कैरेकर्ता समाजिक दाईतु का निर्वहन करने को संकल्पित दिखता है और आम जनों के साथ जहमेशा जुरा रहता है आज केंदर की नरेंद मुदी की सरकार में लगातार और बेहतर विकास कर रहा है जब पुरा देश में करोना के लहरती तब भी केंदर सरकार ने देश के गरीब लोगों की चिंता कर इससे बचाब के लिए मुप्त स्वधैसी टिका करन कराया और देश के 80 करोड जमता को 5 क लोग मुफ्त अनाज दिलाने का कम किया उन्होंने कहा कि पार्टी अब विस्तारी करन की ओर बढ़ रही है बूत अध्यक्ष के अलाबे अब पार्टी पन्ना प्रमुक भी बना रही है ताकि हम और हमारी पार्टी समाज के सभी बरगों के जरुवत मन्द लोगों तक पुछ जगों पर जलजमाब की समस्या उत्पन हो रही है, कुछ जगों पर जगह के अभाब के कारण नाला नहीं बन रही है। इससे पहले अरेर इंडियन ग्रामिन गैस बित्र निकेंदर पर जद्यू स्वन प्रकोष्ट के जिलाद्यक्ष प्रदीप कुमार जहा बासु ने उन्हें मिथला के रिती रिवाज के अनुसार पाक दोपट्यवार मालयारपन से सम्मानित किया। शादी, माय, मुंदल इसे कार्मे छेत्र प्रमण में कई दिनों से छेत्र प्रमन कर रहे है। और आज का जो कारिकरम होनों का जो संगठन का इकाई मंदल बता ही था। और अरेर मंदल हमों का एक से बठन का इक आए है। उस अरेर मंदल में जनता दर्सम के कारिकरम के लिए आज निकले। जनता दर्सन करना। औरिं। और आदरने प्रथान मंतिर से वडर्द तुरी तई ट्रवारे स how लिए तो खाया रहा है। कर्कम और कि अधि काध प्रफ़ान को और कि बहुनंट जमसे अने प्रफान मंतरी भारत के प्रफ़ान मंतरी कि उप्रिश्ट में Carson पहलें प्रफ़ान मंतरी में हैं है तो bes dual court हीrån ऑप्रफान के लिए जो भी काम हो सकता था जाह सिक्षा की शितर को हैं सामने हैं सब से डादा क्या समझें आपको सुने पर अबाघए के अब बिहार कि मिजली की कोई समस्या आ दे कोई समस्या है कोई के समस्य हें अब आरिति समय मेरा कि पूंचय मेरी वारीन के समय में सबसी भड़ी समस्या आती है कि में जन जमा में कि लूप Mike और बाके छोटी मोटी समस्या है जिसकी और हम आपका ध्याना अक्रिस्ट प्रिस्ट कराएंगे वर्षाथ के समय में खासकर बेनी पर्टी प्रखंट के पस्वी छेत्र में अक्सर आने वाली बाद वहिंकर कवाई हो जाती है तो इस अंदर्द में क्या इस वार भी पस्वी प्रिशत के लोगों की यहीं स्थीपिती करें है अब तक नेपाल सरकार से कोई बाता नहीं है नेपाल सरकार को पहन नहीं करेगा तब तक उस वाट के सथाई समस्या के लिए निदान वे आप एक पर्टिकुलर च्छत्र की बात हुखार है पुड़ा मिध्रांचल इस इग्रसिप अभी बारिस आने वाजी अगर भेंकर बारिस और थोड़ा सब पाने नेपाल से नीचे आता है तो हम लोग जल्मन उप्राइब इस बाट के समस्या के लिए जो हमारी सरकार जो है इद्रमी सरकार है वो निरंतर तत्पर है कि बाट के स सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को दबाना ना भूले